Namaste students. Today we will see the question paper of YCMOU, FYBA and FYBCom, which is compulsory to all. That subject is HEN 101. So friends, हम लोग यहाँ जो HEN 101 जो सब्जेक्ट है FYBA और BCom को, उसमें जो ENGLISH का QUESTION PAPER आता है 40 मार्क्स को, उसके बारे में यहाँ बात करने वाले हैं। सो स्टूडेंट्स, यहाँ आपके सामने ये जो QUESTION PAPER मैंने रखी है, तो आप देख सकते हो कि QUESTION PAPER कैसे 40 मार्क्स के लिए आती है। तो आपको समझ में आ ही जाएगा कि QUESTION PAPER इस टाइप में आपको पेपर में आएगी। आधा पेपर हिंदी का होता है और आधा पेपर ENGLISH का। सो बेसिकली आपको ध्यान में रखना है कि आपको ये क्वेश्चंस सॉल्व करने पड़ते हैं। ये इतने भी डिफ़िकल्ट नहीं होते। समझो आपने टेंथ ट्वेल्थ में अच्छे से ENGLISH की पढ़ाई की होगी और आपके पास ग्रामर का अच्छे से नॉलेज होगा, तो confirmly you will solve the question paper with 40 out of 40 marks. डेढ़ घंटे का ये पेपर होता है। तो आप हम लोग अभी शुरू करेंगे। आप यहाँ देख सकते हो कि ये QUESTION PAPER, अ, 2017 की है, जो यहाँ हम लोग इसकी प्रैक्टिस करेंगे। थोड़ा सा यहाँ थोड़ा सा हम लोग इसकी स्टडी करेंगे, आपको समझ में आएगा कि ये क्या टाइप में QUESTION PAPER आता है। So students, just we are, we are going to start now. Question number 1, ये आप देख सकते हो कि सॉल्व एनी फोर सब क्वेश्चन। हर एक क्वेश्चन में 5 क्वेश्चन होते हैं और आउट ऑफ 5 आपको 4 सॉल्व करने हैं। तो आप ए में देख सकते हैं कि select the word with correct spelling, आपको स्पेलिंग करेक्ट करने के लिए आ सकती है। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, choose the word having similar meaning. आपको सेम मीनिंग का उन्होंने जो ऑप्शन दिया उसमें से एक सेम मीनिंग का आंसर आपको आपके आंसर पेपर में लिखना है। Choose the word having opposite meaning to, समझो एक वर्ड आपको दिया जाएगा और उसमें से आपको 4 ऑप्शन रहेंगे, उस 4 ऑप्शंस में से आपको एक राइट ऑप्शन आपको या उस जगह पे as a antonym opposite meaning में लिखना है। Choose the correct word in ENGLISH for, अभी यहाँ ये वर्ड हम लोग बोल सकते हैं हिंदी या मराठी में दिया गया है, तो उसको हमें ENGLISH में उसका जो एक्चुअल, अ, क्या बोलते हैं, ENGLISH का मीनिंग क्या है वो हमें लिखना है। Next, choose the correct question tag for the sentence given below. यह आप देख सकते हो कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन पूछे जो ग्रामर से रिलेटेड है। तो अभी ये ऐड क्वेश्चन टैग है, समझो आपने टेंथ ट्वेल्थ तक अच्छे से क्वेश्चन टैग देखा होगा तो आपको इजीली क्वेश्चन टैग आप सॉल्व कर सकते हो। Choose a correct article for the sentence given below. अब यहाँ एक सेंटेंस आपको दिया है, गोट इज यूजफुल एनिमल, और उन्होंने यहाँ इंस्ट्रक्शन दी है कि आपको अ एंड द, ये दो तीनों में से कोई भी एक परफेक्ट आर्टिकल वहाँ क्या करना है, हमें लिखना है और सेंटेंस को कंप्लीट हमारे आंसर पेपर में लिखना होता है।
क्वेश्चन बी देखो, on, if, to, of, under. आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये जो फाइव प्रीपोजिशंस है, ये प्रीपोजिशंस के टाइप से आपको सेंटेंसेस दिए गए हैं और सेंटेंसेस में आपको प्रॉपरली उस जगह पे ये पांचों में से एक एक करके आपको उसमें एज अ राइट प्लेस पे आपको प्रीपोजिशन को as per the situation condition sentence के हिसाब से वहाँ पुट डाउन या राइट डाउन करना है। सी क्वेश्चन देखेंगे कि जगह पे उन्होंने सी में सिंपल फ्यूचर टेंस का क्वेश्चन पूछा है, मेक इट नेगेटिव पूछा है, ऐड अ क्वेश्चन टैग एक पूछा है, फिर से फ्रेम डब्ल्यू क्वेश्चन पूछा है, मेक इट पैसिव वॉइस, आपने चेंज द वॉइस वगैरह पढ़ा होगा तो आपके ध्यान में आ रहा होगा कि ये जो चार पांच आपको ग्रामर के टॉपिक्स है, आप यूट्यूब पे जाके थोड़ा सा इसके बारे में एक्स्ट्रा स्टडी करेंगे तो confirmly you will get the marks. Next D number पे आप देखोगे कि यहाँ उन्होंने ट्रांसलेशन करने के लिए ये सेंटेंसेस हमें दिए हैं जो हमें मराठी में ट्रांसलेट करने हैं। ई, यहाँ उन्होंने बोला है कि write dialogue among the passenger at the railway station. आपको जो पैसेंजर है, समझो फॉर एग्जांपल दो पैसेंजर्स है जो रेलवे स्टेशन पे रुके हैं और उन्होंने कोई तो बात चल रही है, उस बारे में आपको एटलीस्ट पाँच या छः डायलॉग्स वहाँ लिखना है, कन्वर्सेशन लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू आप देखोगे, सॉल्व एनी फोर सब क्वेश्चंस। यहाँ भी फाइव क्वेश्चन दिए हैं A B C D E में, तो आपको इसमें से एटलीस्ट फोर सॉल्व करने हैं। फ्रेंड्स ये ध्यान में रखना है कि आपको पूरे के पूरे सॉल्व करना है, क्योंकि एक आध कहाँ मिस्टेक हो गई तो आपका दूसरा जो आंसर रहेगा क्वेश्चन का वो मार्क्स के लिए वो कंसिडर कर सकते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। तो चलो यहाँ आप देख रहे हो कि ए में वोकेबलरी पूछी है, बी में सिनोनिम्स मीन्स सेम मीनिंग्स वाले वर्ड्स हमें लिखने हैं, सी में construct simple sentence using following verbs, कि आपको वर्ब्स उन्होंने दिए हैं तो आपको वर्ब के साथ एक एक हर एक वर्ब के लिए एक एक सेंटेंस वहाँ लिखना होता है। Next D, what are the kinds of reading, कि कौन से टाइप्स की रीडिंग होती है, तो आपको ध्यान में रखना है when you are studying the book, आप जब बुक्स पढ़ते हो तो आपको बुक में HEN101 के बुक में टाइप्स ऑफ रीडिंग के चार टाइप्स दिए हैं, आपको उसको अच्छे से पढ़ना है, रटना है, अच्छे से करके उसको जाना चाहिए। Number E, write antonyms of the following words. अब antonyms means in a simple word, antonyms का मीनिंग होता है विरुद्धार्थी शब्द, जिसको हम लोग अपोजिट वर्ड्स बोलते हैं। तो आपको हर एक वर्ड के लिए एक अपोजिट वहाँ देना है। तो फ्रेंड्स यह हम लोग ने सिर्फ QUESTION PAPER के बारे में बात की है, आप देख सकते हो ये QUESTION PAPER है। अभी हम लोग as a questions with answers हम लोग यहाँ सॉल्व करेंगे, जो बाय द वे कि आपको उससे ज़्यादा बेनिफिट हो। तो चलो फ्रेंड्स हम लोग स्टार्ट करते हैं। Question one, solve any four sub questions. तो यहाँ आप देख सकते हो select the word with correct spelling. अभी यहाँ फोर हमें स्पेलिंग दी गई है, तो समझो हम लोग ने अच्छे से ENGLISH को पढ़ा होगा, अच्छे से हमें पता होगा। सो नंबर ए का जो स्पेलिंग है knowledge, this is the right one, तो आपको ऐसे आंसर उसका नॉलेज का ऐसा एक करेक्ट स्पेलिंग वहाँ लिखना है। Next one, Two, choose the word having similar meaning to explain. अभी जो एक्सप्लेन वर्ड दिया, एक्सप्लेन मीन्स स्पष्ट करना, डिक्टेट करना, इलस्ट्रेट करना, ऐसा उसका मीनिंग होता है। तो आपको एक्सप्लेन का सेम मीनिंग वाला वर्ड्स कौन सा है, तो उन्होंने फोर वर्ड्स दिए हैं। Copy, copy means copy paste करना, और राइट मीन्स लिखना, रीड मीन्स पढ़ना, इलस्ट्रेट मीन्स एक्सप्लेन करना, सेम कि स्पष्ट करके उन सामने वाले को बताना। तो एक्सप्लेन का राइट सिनोनिम है, सेम सिमिलर मीनिंग वाला वर्ड है इलस्ट्रेट करना। Number three, choose the word having opposite meaning to complete. अभी कंप्लीट ये जो वर्ड दिया है उसका अपोजिट मीनिंग वाला हमें वर्ड बताना है। कंप्लीट का इनकम्प्लीट भी आंसर आ सकता है अपोजिट में, मगर यहाँ इनकम्प्लीट ये वर्ड दिया नहीं है, तो उन्होंने वर्ड्स कौन से दिए हैं, proper, whole, half and full. तो इसका आंसर राइट आता है हाफ, पूर्ण एंड आधा, पूरा और आधा ऐसा। So half is right opposite meaning of complete word. Number four, choose the correct word in English for. English में सूर्योदय को क्या बोलते हैं, तो वहाँ उन्होंने फोर वर्ड्स दिए हैं, sunset, sun coming, sunlight and sunrise. तो राइट आंसर है सनराइज। या गलती से सनलाइट हो चुका है, मगर आंसर इज सनराइज। सनराइज ये आंसर परफेक्ट है। Next number four, fifth, choose the correct question tag for the sentence given below. Friends, यहाँ आपको ध्यान में रखना है, समझो आपको ऐड क्वेश्चन टैग के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कम होगी, टेंस के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कम होगी, तो आई विल एडवाइज यू, आपको मैं सजेशन देना चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा यूट्यूब पे जाके टेंस और add question tag, negative sentence, affirmative sentence, exclamatory sentence की पाँच पाँच छः छः मिनट वाली वीडियो एक बार देख ही लो। तो यहाँ उन्होंने सेंटेंस दिया है क्वेश्चन टैग के लिए, he has compose the poem, उन्होंने एक पोएम बनाई। तो आपको एक ध्यान में रखना है कि क्वेश्चन टैग जब बनता है तो उन्होंने जो दिया हुआ हेल्पिंग वर्ब है, अभी यहाँ हैज़ दिया है उन्होंने, तो ये सेंटेंस पॉजिटिव है। यहाँ दिया हुआ सेंटेंस जो है उसमें कोई नो, नॉट, नेवर नहीं आता, मगर क्वेश्चन टैग का रूल क्या है, समझो सेंटेंस पॉजिटिव होगा तो आपका आंसर निगेटिव होगा, और सेंटेंस निगेटिव होगा यानी हैज़ के बाद समझो नॉट, नेवर, नो, नथिंग कुछ आता तो आपको आपके क्वेश्चन टैग में आप क्या नहीं ले सकते, आप नॉट नहीं ले सकते। मीन्स पॉजिटिव का सेंटेंस होगा तो negative add question tag, negative sentence होगा तो पॉजिटिव ऐड क्वेश्चन टैग होगा। तो यह आप देख सकते हो कि हम लोग ने आंसर ऑलरेडी निकाल के रखा है कि सेंटेंस पॉजिटिव होने की वजह से हैजंट ही ये आंसर आता है। Next number six number, choose a correct article for the sentence given below. अभी आर्टिकल से क्या है, अ एंड द यूज. हम लोग, मुझे लगता है, समझो हिंदी मराठी मीडियम के बच्चे होंगे तो फिफ्थ स्टैंडर्ड से पढ़ते हैं, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स होंगे तो they are learning from the junior K G to till twelfth कि इनको आर्टिकल अच्छे से ग्रामर में पढ़ाया जाता है। सभी यहाँ अ एंड द और नो आर्टिकल ऐसा उन्होंने एज अ ऑप्शंस दिए हैं, तो यहाँ इसका आंसर आता है goat is a useful animal. An नहीं आएगा, अ ही आएगा। ये कैसे क्या, तो आप यूट्यूब पे जाके थोड़ा सा आप समझो देखोगे तो यू विल अंडरस्टैंड क्या how the answer is come as a. तो अभी आपके ध्यान में आ रहा है कि आर्टिकल भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट अभी क्वेश्चन बी है कि उन्होंने प्रीपोजिशन दिए हैं on, if, to, of and under. अभी हमें राइट कंडीशन, राइट सिचुएशन को, सेंटेंस को प्रॉपरली समझ के उसका आंसर लिखना है। सो नंबर वन है Ramesh goes dash dash the library at one P M. So place पे जा रहे हैं तो हमें Ramesh goes to school, to college, to the library, तो इसका आंसर परफेक्ट रहेगा टू। नंबर सेकंड है dash dash there is a wind there will be rain. ये कंडीशनल सेंटेंस है, समझो वहाँ हवा होगी तभी वहाँ बारिश होगी। So there will be answer if. अभी इफ ये प्रीपोजिशन नहीं है, इट्स अ कंडीशनल वर्ड है, तो हमें ध्यान में रखना है कि if there is a wind there will be rain. ये प्रोवर्ब, प्रोवर्ब में आता है, इडियम्स में आता है। Number three, the book is dash dash the table. Normal सी बात है, बुक टेबल पे है, हम लोग ऐसे बोलते हैं। So on it will be use as a ऊपर, the book is on the table. Number four, colour dash dash the house is very attractive. अभी ऑफ का मीनिंग जो है इट विल बी रिलेटेड होता है कोई वर्ड से, दो वर्ड्स को रिलेट करता है वो। सो यहाँ आंसर होगा colour of the house is very attractive. Next, the child learns, अभी जो रिमेनिंग हमारा प्रीपोजिशन बाकी वो है under. So answer will be the child learns under the guidance of his her parents and then of the teacher. अभी फ्रेंड्स आपको यहाँ एक बात क्लियर कर देता हूँ मैं कि आपको प्रीपोजिशन समझो समझ के लेने हैं तो कन्फर्मली आपको ध्यान में रखना है कि you have to learn at least forty prepositions, because without prepositions we can not make sentence also. हम लोग सेंटेंस नहीं बना सकते, इसलिए इसका स्टडी हमें अच्छा होना चाहिए। नंबर सी, हिट सी के क्वेश्चन में फिर से फाइव क्वेश्चन उन्होंने दिए है। He took part in the play. अभी यहाँ उन्होंने बोला है change into simple future tense. तो आपको पता होना चाहिए कि सिंपल फ्यूचर टेंस का स्ट्रक्चर क्या है। तो वो स्ट्रक्चर है subject plus shall oblique will plus verb का first form means V one plus object. तो हमें उस सेंटेंस को कन्वर्ट करना है। So subject as it is ही का ही रहेगा, टुक अभी दिया वो वी टू में है। सो आपको सेंटेंस को थोड़ा कन्वर्ट करना पड़ेगा, he will take part in the play. हाँ, next one, he likes to watch cricket, make it negative sentence. हाँ, निगेटिव सेंटेंस जब बनाते हो तो उस टाइम सेंटेंस का मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए, ये आपको ध्यान में रखना है। So answer will be he does not like dislike to watch cricket. Number next third, I will tell the fact, add question tag है। सो इसका क्वेश्चन टैग आता है वॉन्ट आई।
Number 4, they are soldiers, frame W H question. They are soldiers, वो, वो सोल्जर्स है, तो क्वेश्चन कैसे बनेगा, वो कौन है? तो सोल्जर्स ये हमारे आंसर में नहीं आएगा, क्वेश्चन बनने के टाइम पे वो होगा हु आर दे। हाँ, तो ये एकदम सिंपल था, आप डब्ल्यू एच क्वेश्चंस को भी थोड़ा देख लेंगे तो you will understand easily. Next number 5, we made history. हाँ, ये चेंज द वॉइस का टॉपिक है, मैंने डायरेक्ट इसका आंसर आपको दिया है, history was made by us. इसको आपको समझ के ही लेना पड़ेगा या आपको उसको अच्छे से स्टडी करना पड़ेगा। ट्रांसलेट सेंटेंसेस इनटू मराठी। देखो मोहन गोज टू गार्डन, आप देख रहे हो ट्रांसलेशन क्या है। Reading novels is his hobby, उसका भी दिया है। He goes to the library to study with his friends. Next number 4, he loves to dance, he enjoys playing cricket. हाँ, तो यहाँ आप ट्रांसलेशन आप देख रहे हो, यू विल अंडरस्टैंड कि हर जगह पे उन्होंने, अ, ट्रांसलेट करने के लिए बोला था, हम लोग ने उसको ट्रांसलेट भी करके दिया है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन था, write a dialogue among the passenger at the railway station, कि दो या दो से ज़्यादा पैसेंजर्स है और वो एक दूसरे से बात कर रहे हैं, किसके बारे में, ट्रेन के बारे में या किसके बारे में तो बात कर रहे हैं। तो हम लोग ने यहाँ एज अ डेमो के हिसाब से आपको मैंने दिया है, passenger 1 good morning sir, passenger 2 बोलता है गुड मॉर्निंग, पैसेंजर 1 फिर से बोलता है can you tell me how many hours will take it to reach Delhi from here, कि कितना समय लगेगा दिल्ली पहुंचने के लिए। तो पैसेंजर 2 बोलता है that will be 5 hours from here sir, कि यहाँ से 5 घंटे हमें पहुँचने के लिए लगेंगे। पैसेंजर 1 बोलता है ओ thank you sir, thank you very much. Passenger बोलता है you are most welcome. So अभी ये एज अ एक डेमो दिया है आपको, एज अ जस्ट आंसर दिया है, आप आपके हिसाब से भी बना सकते हो, मगर ये ध्यान में रखना है कि इसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए। हो गया। नंबर क्वेश्चन नंबर 2 है सॉल्व एनी 4 सब क्वेश्चंस। अभी यहाँ write in detail the objectives of learning vocabulary. अभी हम लोग ल-, वोकेबलरी क्यों पढ़ते हैं, अभी ये आप आंसर आपके खुद के मन से भी लिख सकते हो, आप बुक से भी लिख सकते हो, समझो आपने बुक पढ़ा होगा तो आप बुक से भी इससे अच्छा पढ़ सकते हो। तो देखो वोकेबलरी के ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, वोकेबलरी क्यों पढ़ा जाता है। सो आंसर है vocabulary instruction aligns with the deep learning by helping students make connection between words and construct meaningful knowledge. कि वर्ड्स क्या करते हैं कि जब वो एक साथ आते हैं तो सेंटेंस को कंस्ट्रक्ट करते हैं, वर्ड्स बनाते हैं एंड उसमें से मीनिंगफुल एक नॉलेज हमें सेंटेंसेस पता चलते हैं। Vocabulary instruction aligns with higher students achievement by increasing reading skills and comprehension. Vocabulary जिसकी परफेक्ट होती है वो प्रॉपरली बहुत सारी चीज़ें स्टूडेंट अचीव कर पाता है, उसकी reading skill and comprehension level क्या होती है, ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। Okay, question number 2 B, write the synonym of the following words. Synonym means similar meanings या सेम मीनिंग्स, जिसको हम लोग समानार्थी शब्द ऐसा भी बोलते हैं। पहला है सिक, तो सिक मीन्स बीमार पड़ना, इल और अनवेल।
नंबर टू एंड, उसका है फिनिश और वाइंड अप या क्लोज स्टॉप। आप जहाँ मैंने एक से ज़्यादा दिए तो आप उसमें से कोई भी आपको जो इजी लगता है ध्यान में रख के आप लिख सकते हो, समझो पेपर में पड़ता है तो। एक्सेप्ट का है, एक्सेप्ट मीन्स स्वीकारना, लेना, गेट और receive. Number four mad, mad means थोड़ा सा एड़ा वाला, जिसको हम लोग क्रेजी, मेंटल या इनसेन इस वर्ड से जानते हैं। वी असिस्ट, असिस्ट बोले तो कोई बंदे को मदद करना, हेल्प या सपोर्ट। यह खत्म हो चुका है हमारा synonyms. Number C, construct simple sentences using following verbs. आपको अभी वर्ब्स दिए थे, उस वर्ब्स को हमें वर्ब्स को सेंटेंस में कन्वर्ट करना है, तो आप आपके हिसाब से भी कर सकते हो। नंबर वन सिट, तो मैंने लिखा है आई ऑलवेज सिट हियर, बराबर। सेकंड राइट, अभी आप लोग बोल सकते हो, आप लिख सकते हो I write a letter, I write a book, I write a notebook वगैरह वगैरह। अभी यहाँ मैंने दिया है we write a letter every day. Number three read, I read a book, I read a notebook, I read a novel. आपको जो चाहिए आप सेंटेंस बना सकते हो, मगर हाँ वो जो वर्ब है वो आपके सेंटेंस में यूज होना चाहिए। Number four play, play means खेलना। वी प्ले क्रिकेट, कोई बंदा बोलेगा we play football, we play kabaddi, we play match, whatever it is, we play game वगैरह वगैरह, जो भी हमने, मगर हाँ sentence should be perfect. Swim, swim means तैरना। स्विम मीन्स हम लोग जब रिवर में या समुद्र में जाके तैरते हो, they swim in the river simple में, या मैं समुद्र में तैरता हूँ, I swim in the river बोल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। Number D, what are the kinds of reading. Reading के कितने टाइप्स है, तो चार टाइप्स है, skimming, scanning, intensive and extensive. आप इतना ही आंसर लिखोगे तो आपको दो ही मार्क्स मिलेंगे। आपको इसको एक्सप्लेन करना है तो इसका परफेक्ट आंसर आपकी बुक में भी दिया है। एक बार जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का पार्ट है उसको थोड़ा सा पढ़ ले लो। E, write antonyms of the following words. Antonyms means मैंने पहले बोला है अपोजिट वर्ड्स या विरुद्धार्थी शब्द हम जिसको बोलते हैं। Number one live, live means रहना, तो उसके तीन वर्ड्स ये है जो आपको इजी लगता है उसमें से एक लिखना है। लिव मीन्स रिसाइड होना, ड्वेल या स्टे, तीनों में से कोई भी। क्लियर, क्लियर मीन्स क्लियर एकदम, सो अंडरस्टैंडेबल, एक्सप्लिसिट, ल्यूसिड, ये आपको एंटोनिम्स है, अपोजिट वर्ड्स है। सॉरी एक मिनट, हाँ, write the antonyms of the following words. हाँ, लिव का डेड बोल सकते हो आप, ये थोड़ा सा गलत हो चुका है इस जगह पे। क्लियर का अनक्लियर बोल सकते हो या अनअंडरस्टैंडेबल बोल सकते हो। गुड, गुड मीन्स अच्छा, तो उसका एंटोनिम्स विरुद्धार्थी शब्द क्या होगा, बैड होगा। प्योर का अनमिक्स्ड, सॉरी प्योर का समझो मिक्स्ड हो जाएगा। हाँ, फाइंड, अभी फाइंड का यह सब मैंने सिनोनिम्स दिए, गल, गलती हो गई इस जगह पे थोड़ी सी। तो फाइंड को आप लोग क्या समझो, फाइंड मीन्स मिलना, तो समझो घूमना, कोई चीज़ हमें हमसे ये हो जाती तो हम लोग उसको क्या बोलते हैं, लूज हो जाना, या हमसे वो मिस यू मिसप्लेस हो जाना, तो आप मिसप्लेस भी लिख सकते हो, लूज हो जाना ये भी आप लिख सकते हो। Thank you friends, just if you like the video, if like the question paper and explanation, do the subscribe to channel and share to your friends. Thank you.